फ्रेंड्स, आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा UP Police SI. सो आप इसका देख रहे हैं Admit Card. Admit Card कहाँ से जाकर के कैसे आपको आउट तो कर दी गई, बट Admit Card आपको चेक कहाँ से करनी होती है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सही तरीके से चेक करना, सही एक काफ़ी अच्छी स्किल्स होनी चाहिए। तो आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको चेक करना होता है, कहाँ से चेक करनी है, सही तरीका क्या है चेक करने का, आपको इस वीडियो में बताता हूँ। मेक श्योर कर लीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो एक स्पेशल चैनल बनाया गया है UP Police SI के रिलेटेड, ठीक है। तो आपको बता देता हूँ कि क्या कैसे किस तरीके से, तो स्टार्ट करते हैं। सो आपको बता देता हूँ ना कि अगर आपको सही तरीका से चेक करना है तो आपको करने क्या है कि जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है उसे आपको ओपन करना है। जो लिंक दिया देख लीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे ओपन करना, टच करना है। बस टच करते ही आप जो है उस लिंक पे टच करते ही टच करते ही आप जो है क्रोम पे हो जाएंगे, जहाँ से आप ये देख पाएंगे कि मैंने ये ओपन कर रखा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉगिन, ठीक है। सो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करनी होती है, इस वजह से आप यहाँ पर अपना Admit Card को डाउनलोड कर सकेंगे, ठीक है। यही आप कर पाएंगे। तो रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करना पड़ेगा पहले तो, पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करनी होगी। आपको रजिस्ट्रेशन नंबर याद होनी चाहिए, आपकी रजिस्ट्रेशन नंबर याद नहीं है तो जल्दी से जाइए आप यहाँ पर ईमेल आईडी में आपको मैसेज है, आपको टेक्स्ट मैसेज किया गया है, आपने नोट डाउन करके रखा है तो अच्छी बात है, नहीं किया है तो आपको दोनों जगह पे, दोनों में से किसी एक जगह पे आपको रहेगा तो वहाँ पे जाके चेक करना, ठीक है। अब तुरंत नहीं, जब, जब आप रजिस्टर किए थे, जब एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किए थे, हाँ, जिस, जिस समय आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए थे उस समय आपको रजिस्ट्रेशन का लिंक, ये रजिस्ट्रेशन नंबर सेंड कर दिया जाता है, तो उस समय आपको चेक करना पड़ेगा कब मैंने रजिस्टर किया था, वो जानना है आपको, याद करना है कब किया था। फिर उसके बाद आप रजिस्ट्रेशन नंबर आपको खुद ही ढूंढना पड़ेगा कहाँ पे। फिर उसके बाद अगर याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो आपको सर्च करना पड़ेगा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर कहाँ है, क्या है, जो भी है। तो आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर नोट डाउन करके रखिए, अच्छी बात है। यहाँ पर आपको टाइप कर देनी है। आगे यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको तो अपना याद है, तो डेट ऑफ बर्थ इसी फॉर्मेट में एग्जैक्टली टाइप करनी है। जस्ट फॉर एग्जांपल अगर आप आपका डेट ऑफ बर्थ आता है आ, क्या बोलते हैं, अगर आपका आता है एक तारीख को तो ज़ीरो वन लिखेंगे। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ आता है बारह तारीख को तो वन टू लिखेंगे। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ नौ, एक से लेकर के नौ के बीच में रहेगा तो ज़ीरो लगाएंगे। हाँ, टू डिजिट का टू, टू डिजिट बनना चाहिए, ठीक है। तो स्टार्टिंग में ज़ीरो लगाएंगे अगर आ, वन से लेकर के नाइन के डिजिट के बीच में। तो जैसे कि अगर मेरा डेट फाइव तारीख को है तो ज़ीरो फाइव करूँगा, जैसे यहाँ पर ज़ीरो फाइव करूँगा, एंड then month कौन सा है, तो यहाँ पर मेरा मंथ है सेवन, यानी कि ज़ीरो सेवन करूँगा, एंड then year two thousand, बस। तो ये मेरा डेट ऑफ बर्थ हो गया। ऐसा अगर मेरा डेट ऑफ बर्थ है ट्वेल्व First Jan 2002। तो एग्जैक्टली अब मैं ऐसा टाइप करूँगा तो यहाँ पर डे भी हो गया, मंथ भी हो गया और यहाँ पर ईयर भी हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर टाइप करने होगी, समझ चुके हैं आई होप। सो यहाँ पर एग्जैक्टली मैं यही टाइप करूँगा जैसा यहाँ पर मैंने बताया, और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मतलब टाइप करनी होगी, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा। फिर आप इसे सबमिट करेंगे, जमा करेंगे, तभी आप क्या कर पाएंगे, अपना Admit Card को डाउनलोड कर सकेंगे, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया रहेगा मैंने जो मैं बस समझाया आपको। सो अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं। ओके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए। Thank you so much for watching my video.